दुर्ग शास के आदर्श कन्या उच्चतर माधिमिक विद्याले की छात्रा सानिया मरकाम ने मेरिट में सात्वा इस्थान प्राप्त किया जिसके बाद छात्रा से मिलने पहुंचे दुर्ग पुलिस अधिक्षक ने छात्रा की बासुन दिखाई मनवता इसी कड़ी में पुलिस अधिक्षक डॉक्टर अभिसेक पलो भी सुपकामना देने कल उनके घर गये थे तो सानिया ने पुलिस अधिक्षक से अपने पिता से मिलाने के लिए अपील की सानिया की पिता जेल में निरुद्ध है सानिय की बात सुनकर पुलिस अदिक चक महुदय ने ततकाल जेल प्रसासन से बात कर आज सुयम जेल पलिसर में उपस्टित होकर सानिय को उनके पिता से जेल में मुलाकात करवाई इस औसार पर एक पिता से उसकी बेटी और परिवार को एक साथ मिलाने दुर्ग पुलिस ने मानौता का परिचे दिया वो पल काफी भावुक रहा तो वहीं सानिया ने पुलिस दिक्षाक का भारविक्त किया इस भावुक पल में सानिया अपने पिता से तीन साल बाद मिल पा जब साम को बालिका के घर पहुंचा तो मुझे मालुम चला कि बालिका के एक भाई और उनके पिताजी एक मार पीट के मामले में एक बच्चे की डेथ हो गई जिसमें कि 302 के तहट जेल में अवरुद हैं बालिका ने ये बात रखी कि वो अपने पिताजी से जेल जाने के बा कासी भावनात में भावक हो गए कहीं ना कहीं खुशी के आंसु थे पिता के प्रास्चताब के भी आंसु थे कि जो उसने किया कहीं ना कहीं प्रिस्थतियां दिखाती है कि एक ही परिवार में एक बालक है जो चाकू बाजी करता है नशा करता है मर्डर कर देता है इसके का दिखाता है कि कोई परिवार क्रिमिनल नहीं होता उसके सदफ से कोई क्राइम करते हैं हमें परिवार का तिरसकार नहीं करना चाहिए जिसने क्राइम किया है उसका तिरसकार करना चाहिए और बाकी लोगों को सम्मान के साथ देखना चाहिए इस बच्ची ने इतनी मुसीबित अभी बालक बालिकाओं के लिए एक मेंटर हैं, एक ये हैं कि अधी आप मेहनत करते हैं, तो समस्याएं आपको रोक नहीं सकते हैं, आपको गरीबी, जाती, धर्ब, शहर, गाउं, टाइप आफ स्कूल आपको सक्सेस होने से नहीं रोक सकते हैं, अधी जिन्दगी में हैं, तो और जारा होस्रों की आउशकता है, और आप होस्रों से कहीं भी पहुंच सकते हैं, ये इस देश की डिमोक्रसी का भी सक्सेस है, ये गरीब परिवार से आई हुई बच्ची जिसके पिताजी जेल में हैं, वो भी मेहनत करके फात्मा रैंक हासिल कर पाती है, एक सप करके वो बाहर निकले और परिवार के साथ री इंटीग्रेट कर पाएं, निश्चेत रूप से इबवालिका ने अपनी मेहनत से अपने परिवार को, अपने वार को, शहर को बहुरान विर किया है, दुर्क से नसीम फारुकी की रिपोर्ट